हे एवरीवन, आज की वीडियो में हम सिंपल सी कुर्ती में इस डिज़ाइनर नेक को बनाना सीखेंगे। अगर आप भी अपनी प्लेन और सिंपल सी कुर्ती में ऐसा नेक बनाना चाहते हैं तो आप वीडियो को देख लें। बहुत ही आसान तरीके से आज हम इस बोट नेक गले को बनाना सीखेंगे। बोट नेक गला बनाने के लिए सबसे पहले हमने बुकरम का एक पीस लिया है। इस बुकरम का जो साइज़ है वो साढ़े ग्यारह इंच इसकी चौड़ाई है और पाँच इंच इसकी लंबाई है। अब हमें अपनी इस बुकरम को डबल फोल्ड कर लेना है और डबल फोल्ड करने के बाद हम अपने बोट नेक गले का निशान लगाएंगे। तो सबसे पहले हम चार इंच का निशान लगाएंगे। हमने बोट नेक गले के लिए चार इंच का निशान लगाया। अब जो हमारी बोट नेक गले की गहराई है उसके लिए निशान लगाएंगे। चार इंच लगाने के बाद अब हम अपने बोट नेक गले की गहराई साढ़े चार इंच रखेंगे। तो हम साढ़े चार इंच पर निशान लगाएंगे। इस तरह आप देख सकते हैं हमने चार और साढ़े चार इंच का एक बॉक्स बना लिया है। अब इस बॉक्स के अंदर हम अपने बोट नेक गले को राउंड शेप में देंगे। हम अपने बोट नेक गले की शेप देंगे। अब जो हमने ये शेप दी है बोट नेक गले की, इसकी हम कटिंग कर लेंगे। हमने अपने बोट नेक गले की कटिंग कर ली है। अब जो बाहर वाली साइड है बोट नेक गले की, उसके लिए हम एक इंच से कम मार्क करेंगे। जो हमने बोट नेक गला कटिंग किया है उसके लिए हम बाहर वाली साइड से एक एक इंच से कम मार्क करेंगे बाहर की तरफ। अब जो हमने ये मार्क किए हैं, इन कंप्लीट मार्क को हमें आपस में मिला लेना है और जो हमने अब ये ड्राइंग बनाई है इस ड्राइंग की हम कटिंग कर लेंगे। इस तरीके से आप देख सकते हैं हमने बहुत ही आसान तरीके से बोट नेक गले की कटिंग की है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। अब हमारे पास जो कुर्ती से बची हुई हमारी एक्स्ट्रा कटिंग है, उस एक्स्ट्रा कटिंग पे हम अपने इस बोट नेक गले को रेडी करेंगे। तो हमने अपनी कुर्ती में जो हमारी एक्स्ट्रा कटिंग थी उस एक्स्ट्रा कटिंग पे हमने अपने जो बुकरम पे नेक कटिंग किया है उस नेक को रख लिया है और सबसे पहले हम इसको ऊपर से सी लेंगे। हम आठ इंच बीच का गैप रखेंगे और दोनों साइड से बुकरम को सील लेंगे। अब बीच में हम एक पिन या सुई लगा लेंगे जिसकी हेल्प से हमारा गला इधर उधर नहीं खिसकेगा। अब हम बुकरम के ऊपर सिलाई लगा लेंगे। बुकरम के ऊपर सिलाई लगाने के बाद अब हम कपड़े को बुकरम से आधा इंच की दूरी पर कटिंग करेंगे और जो कपड़ा हमने आधा इंच कटिंग किया है इसको बुकरम पर रखकर फोल्ड कर लेंगे। आप देख सकते हैं हमने कपड़े पर हमारा बोट नेक गला रेडी कर लिया है। अब हम अपने इस गले को डबल फोल्ड करेंगे। डबल फोल्ड करने के बाद ऊपर हम सेंटर में एक कट ऐड कर लेंगे। कट को लगाने के बाद अब हमारे पास ये कुर्ती का हमारा जो फ्रंट पार्ट है वो है।
इस कुर्ती के फ्रंट पार्ट में भी हम बिल्कुल सेंटर में एक कट लगाएंगे। ये हमारी उल्टी साइड है और अंदर वाली साइड हमारी सीधी वाली साइड है। तो जो हमारी कुर्ती की उल्टी वाली साइड है, उस उल्टी वाली साइड में हमारा जो हमने नेक रेडी किया है, कट से कट को के ऊपर रखना है और बिल्कुल सेंटर में एक सिलाई लगा लेनी है। अब जो हमने सेंटर में सिलाई लगा ली है, सेंटर में सिलाई लगाने के बाद अब जो हमारा हमारा बोट गला है इसको बिल्कुल बुकरम के साथ साथ सीलना है। हमने बुकरम के साथ साथ कंप्लीट नेक को सील लिया है। अब अंदर वाली साइड से बुकरम के आधा आधा इंच की दूरी पर हम कंप्लीट जो हमारा एक्स्ट्रा कपड़ा है उस एक्स्ट्रा कपड़े का की कटिंग कर लेंगे। और जो हमारा कंप्लीट नेक है कटिंग करने के बाद उसमें हम छोटे छोटे कट ऐड कर लेंगे। इस तरह हमने कंप्लीट जो हमारे नेक है उसको बना लिया है। अब इस नेक को हम जो हमारी कुर्ती की सीधी वाली साइड है, सीधी वाली साइड की तरफ ले आएंगे और बिल्कुल किनारे किनारे बिल्कुल किनारे किनारे सील लेंगे। जो हमारा नेक है बोट नेक, उसको हम बिल्कुल सीधी वाली साइड में लाकर बिल्कुल किनारे किनारे सील लेंगे। अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में जो बेल वाला बटन है उसे भी ज़रूर दबा लें। हमने हमारा बोट नेक गला है वो कंप्लीट कुर्ती पर रेडी कर लिया है। देख सकते हैं आपको बोट नेक गला बनाना आसानी से सीख लिया होगा। अब इसमें जो हमने कच्ची सिलाइयाँ लगा रखी हैं उनको खोल लेना है और इस तरह हमने बहुत ही आसानी से बोट नेक गला बना लिया है। अब इस गले को थोड़ा स्टाइलिश और अट्रैक्टिव दिखाने के लिए इसमें हम धागे से थोड़ी सिलाइयाँ करेंगे। तो सबसे पहले हमने सुई में एक फोर टाइम धागे को डाल लिया है और डालने के बाद आपका जो बोट नेक है उसको सीधी तरफ एक तरफ से आपको सबसे पहले सुई को बोट नेक की तरफ में निकालना है। अब आपको इस, इस वाली साइड इस वाली साइड इस तरह एक इंच की दूरी पर आपको सुई आगे की तरफ निकाल लेनी है। अब आपने जो पहले सिलाई लगाई थी सुई की, उससे थोड़ी सी पीछे की तरफ से सुई को फिर एक इंच की दूरी पर आगे की तरफ निकालना है इस तरह। अब आपने जो ये सिलाई इधर वाली लगा रखी है इसके थोड़ी सी पीछे से आपको एक इंच के आगे की तरफ सुई को निकालना है। अब फिर सेम यही प्रोसेस हमें कंप्लीट जो हमारा नेक है उस कंप्लीट नेक में रख लेना है। आधा इंच पीछे से हमको धागे को लेना है और एक इंच आगे तक अपनी सुई को निकाल लेना है। बहुत ही आसान तरीके से आप ये सिलाइयाँ लगा लेंगे। I hope अगर आप फर्स्ट टाइम में अच्छे से सिलाई नहीं लगा पाए तो आप सेकंड टाइम में बिल्कुल फर्स्ट क्लास और फंटास्टिक सिलाई लगा लेंगे। अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। इस तरह आप देख सकते हैं हमने ये सिलाई की है, इस सिलाई को कंप्लीट नेक में हमने लगा ली है।
और कंप्लीट नेक में हमने धागे से सिलाई लगाने के बाद आप देख सकते हैं हमारा जो गला है वो एकदम स्टाइलिश और अट्रैक्टिव लग रहा है। आप भी अपनी सिंपल सी कुर्ती में इस नेक को बनाकर अपनी कुर्ती को डिज़ाइनर लुक दे सकते हैं।